हेलो हाय व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे अपनी अपनी life में। तो आज हम जो है देखने की कोशिश करेंगे करंटली आपके मन में क्या जो है चल रहा है आपकी life में, किस उदासी ने आपके दिल पे जो है एक तरह से घेरा डाला हुआ है, करंटली आपकी जीवन में क्या परेशानी चल रही है और उसका क्या हल होने वाला है। ठीक है, तो आपकी करंट life में क्या चल रहा है और क्या होने वाला है और आप क्या चाहते हैं, क्या आपकी जो चाहना है वो पूरी होगी या नहीं होगी, ये हम देखने की कोशिश करेंगे। मुझे गाना चैनल हो रहा है, ये कैसी उदासी है जो हुस्न पे छाई है, हम दूर नहीं तुमसे कहने को जुदाई है, अरमान भरे दो दिल फिर एक जगह होंगे, सौ बार जन्म लेंगे, सौ बार फना होंगे। ऐ जाने वफा फिर भी हम तुम न जुदा होंगे, सौ बार जन्म लेंगे। तो बिल्कुल मैंने सही पहचाना, आप लोग एक ऐसे कनेक्शन में हैं जहाँ पर आप जन्मों जन्मों का आपका नाता है, आपको ऐसे लगता है, ऐसे फील होता है। सॉरी अगर मेरी गले की प्रॉब्लम है, मतलब मुझे तो गला ख़राब है या आवाज़ में भी थोड़ी प्रॉब्लम सी लग रही है, तो प्लीज़ बियर विद मी अगर आपको ऐसा लगे तो सॉरी उसके लिए। मेरे साथ जो है आप उस चीज़ को सहन करना पड़ेगा आपको, क्या करें अब, ठीक है। <clears throat> तो ये गाना चैनल हुआ है, सुन लीजिएगा। तो ये गाना बहुत कुछ बताता है। ये आपका पास्ट life का कनेक्शन है जिसने आपके जहन पे एक उदासी सी छाई हुई है। या तो आप नो कांटेक्ट में हैं या फिर कांटेक्ट में होके भी आपके बहुत ज़्यादा इंटेरोगेटिव साइन है रिश्ते को लेकर, या फिर आपका मन जो है जब भी इस इंसान के लिए सोचता है तो बहुत सवाल करता है कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, या फिर 24 घंटे आपका मन इसी उधेड़ बुन में, इसी इंसान को सोचने में, इसी इंसान के बारे में मतलब ना चाहते हुए कहते हैं ना, सुई वहीं आ जाती है। तो करंटली हम देखते हैं, ये एक कलेक्टिव जनरल रीडिंग है, उस हिसाब से लें, अपने ऊपर मत वो करें और बिल्कुल भी, ठीक है। तो प्लीज़ डिवाइन मुझे गाइड कीजिए ताकि मैं अपने व्यूअर्स को, कल मुझे एक कमेंट था, कमेंट तो बहुत सारे आते हैं कॉम्प्लीमेंट, और बहुत अच्छे भी होते हैं, ज़्यादातर तारीफ़ ही होती है, ज़्यादातर वेट होता है, ज़्यादातर थोड़ी सी शिकायत होती है कि मैम डेली रीडिंग लेके आएँ। लेकिन एक किसी का कमेंट था कि मैम आपकी ना रीडिंग नहीं आई दो दिन से, और ना मैं रात को बिना खाना खाए सो गया और आपकी रीडिंग की वेट में। तो मुझे देखो ये तो बड़ा दुख हुआ कि मैं जो है आपके साथ इंसाफ नहीं कर पा रही, आपको डेली आपके लिए रीडिंग, अगर आप इतने शिद्दत से मेरी रीडिंग की वेट करते हैं, इतनी जो है एक, तो मैं अगर ऐसा नहीं आपकी उस पर खरी नहीं उतर रही तो सॉरी, तो लेकिन मेरी अपनी कोई मजबूरियां हैं, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे साथ जो है एडजस्ट कीजिए। मैं कोशिश तो यही करती हूँ कि रोज़ रीडिंग लेके आऊँ, लेकिन नहीं ला पाती। तो ये गाना जो चैनल हुआ है सुन लीजिएगा, ये आपकी कंडीशन से करंटली। और मेरे को कई लोग सवाल करते हैं कि मैम आप करंट लव एनर्जी, मेरे पास भाई मैं मैं ज़्यादा टॉपिक मुझे नहीं, मेन हर कोई यही जानना चाहता है, और ये लव रीडिंग्स ही होती हैं, क्योंकि करियर रीडिंग मैं नहीं कर पाती, क्योंकि करती हूँ तो उसमें व्यूज़ नहीं आते, फिर मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे लगता है कि सब लोग यही जानना चाहते हैं, तो फिर मैं कभी कभी कर भी लेती हूँ बीच में, ऐसा नहीं है। कई बार मुझे इसी में ही मैसेज मिलते हैं तो मैं करियर से आपको रिलेटेड आपको दे देती हूँ मैसेज। प्लीज़ डिवाइन मुझे गाइड कीजिए, करंटली मेरे व्यूअर्स की लाइफ में क्या चल रहा है, किस परेशानी ने उनको घेर रखा है या किस उदासी ने उनको घेर रखा है, क्योंकि गाना ही यही चैनल हुआ है, ये कैसी उदासी है जो हुस्न पे छाई है। तो वो उदासी के बारे में आज जानना, हम देखेंगे क्या उदासी है, क्या परेशानी है और उसका निवारण कैसे होगा या उससे निजात कैसे मिलेगी आपको, प्लीज़ देखते हैं। लो जी, पहला कार्ड हमारा हमारे पास आ गया है। कि जनरल रीडिंग होती है और टाइमलेस, जब आपके सामने आएगी तभी आपके लिए कोई ना कोई मैसेज होगा, तो इसको कोई भी किसी टाइम भी देख सकता है। मैं सिर्फ ये सोच के करती हूँ कि भगवान जी मेरे व्यूअर्स तक जो आंसर हैं वो पहुँचे, उनके जो हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो देखते हैं आपके क्वेश्चंस के लिए क्या आया। देखो बॉटम में द क्रिएटर, तीन बार जो है ना इस कार्ड को मैंने बीच में रखा और फिर मुझे दिखा, फिर मुझे दिखा और लास्ट बॉटम में क्रिएटर आया है। चलिए और वैसे कार्ड आए हैं पार्टिसिपेशन और मोरालिटी। ओके, हम्म, क्रिएटर को भी हम ले लेते हैं, अबंडेंस को भी हम ले लेते हैं, ठीक है। एक कार्ड इधर से ले लेते हैं। Five cards are there और रिसेप्टिविटी। ओके, देखिए यहाँ पे एक डेफिनेटली आप लोग डिवाइन कनेक्शन में हैं। आप यहाँ पे जिनको मैं देख रही हूँ वो जो है अपनी ज़िंदगी में एक अबंडेंस चाहते हैं। चाहे अगर आप उनकी एक जो डेली लाइफ है, मतलब अगर इनकम हो रही है तो इनकम में खर्चा इतना है या फिर इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कई लोगों के ऊपर हैं कि उनको लग रहा है कि जैसे एक, एक होती है ना सेटिस्फैक्शन वाली ज़िंदगी, वो यहाँ पे आप लोग नहीं अपनी लाइफ में ला पा रहे। चाहे वो आपकी करियर लाइफ है, चाहे वो आपकी लव लाइफ है, ठीक है जी। कई बार आपको अपने खुद पे ये चीज़ आती है कि आप जो हैं मतलब, मतलब आपसे ही कोई चूक रह गई है या आपसे ही कोई गलती रह गई है जो आप जो है मतलब आपके जीवन में कोई कमी है, ठीक है ना। कई बार खुद को दोषी ठहराते हैं, कई बार आपको लगता है कि कोई है जिसकी कमी है आपकी लाइफ में, जिसको आपने एक तरह से मतलब एक जो आपकी लाइफ में होते हुए भी नहीं है शायद, और आपकी लाइफ में ना होते हुए भी आपकी लाइफ में एक किरदार निभाता है, ठीक है। एक महत्वपूर्ण, जिसको कहते हैं ना, एक सिग्निफिकेंट रोल जो है वो आपकी लाइफ में प्लेयर प्ले करता है, सॉरी। और आपको एक तरह से अबंडेंट होने का, एक संपूर्ण होने का, एक पूरा होने का, कंप्लीट होने का एहसास दिलाता है, ठीक है जी। ये रिश्ता आपकी लाइफ में आया था जब आपको लगा था कि इस रिश्ते से आपको एक मॉरली सपोर्ट मिलेगा, उसकी कमी है यहाँ पर। तो वही गाना जैसे चैनल हुआ था ना कि ये कैसी उदासी है जो हुस्न पे छाई है, हम दूर नहीं तुमसे कहने को जुदाई है। तो वही बात है कि हो सकता है आप लोग एक ऐसे रिश्ते में हैं जो अबंडेंट तो बहुत है, आपको खुशी बहुत देता है, आपको कंपैटिबिलिटी देता है, आपको पूर्ण होने का एहसास देता है, आपको लगता है कि ये आपका कोई डिवाइन कनेक्शन है। आप मतलब एक तरह से जैसे कहते नहीं, एक मतलब आप खुद से, जैसे होता है ना, एक एक चीज़ जो है हमें खुद से मिलाती है, पार्टिसिपेशन का कार्ड है, ठीक है। एक कोई ऐसा एहसास जो आपको खुद से मिलाता है, तो आपको ट्रस्ट रखना है। और आप ट्रस्ट नहीं भी रखते, कई बार आपको कहते हैं, आपको लगता है कि आप इस चीज़ से बाहर निकल जाएंगे जो भी आपकी प्रॉब्लम चल रही है, लेकिन कई बार आपको लगता है कि ये जो स्थिति है आपने खुद क्रिएट की है, ये जो स्थिति है, ये जो जिस चीज़ से आप परेशान हैं, ये आपने खुद ही क्रिएट की है। कभी आपको लगता है कि आप एक एक परि, एक अबंडेंस life के लिए या एक अबंडेंट होने के लिए, कि आप अबंडेंट का मतलब होता है देखो परिपूर्ण, फुलफिल जिसको कहते हैं, एक जैसे कहते हैं ना एक खुशहाली, एक प्रॉस्पेरिटी वाली फीलिंग, वो होती है अबंडेंट, ठीक है। जब आपको लगे कि आपकी life में किसी चीज़ की कमी नहीं है, या चाहे वो आपकी लव life है, चाहे वो आपकी करियर life है, उस चीज़ को लाने के लिए आप अपनी ज़िंदगी में एक एक लैक ऑफ की एनर्जी में हैं। एक लैक ऑफ की मतलब क्या कि वो चीज़ आपके पास नहीं है। और जब भी आप एक चीज़ याद रखना, जो वो क्रिएटर है, ऊपर वाला है, या जो हमारा आसपास सबसे पहले यूनिवर्स है, ठीक है, तो वो भी हमें वो चीज़ नहीं देता जिसको हम पहले से ही सोचते हैं कि हमारे मन में नहीं है, या ये चीज़ हमारे पास नहीं है, या वो इंसान हमें क्यों नहीं मिल रहा, या वो इंसान हमें कॉल क्यों नहीं कर रहा, या उस इंसान ने नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन, या करंटली उसकी क्या सिचुएशन है, क्या चाहता है, ठीक है। तो आप जो है कई बार तो आपका ट्रस्ट जो है इस रिश्ते से, इस सिचुएशन से जिसमें भी आप हैं, आपका कई बार ट्रस्ट तो कई बार डोल जाता है कि पता नहीं ये चीज़ हमें मिलेगी या फिर ये हमारी एक हवाई उड़ान है जो कभी पूरी नहीं होगी। कई बार आपको लगता है कि नहीं, मोरालिटी का कार्ड यहाँ पे आके ये बता रहा है, कभी आपको लगता है कि जो चीज़ हमें फुलफिल करती है, जो चीज़ हमें अबंडेंट फील कराती है, ठीक है, वो चीज़ कैसे नहीं पूरी होगी हमारी life में, कैसे नहीं वो हमारी life में पार्टिसिपेशन, कैसे वो नहीं आएगी जब हमें ट्रस्ट है कि वो चीज़ हमें मिलेगी, चाहे वो हमारा कोई पार्टनर है, चाहे वो हमारी life में कोई हमारी विश है, चाहे वो करंटली हम जिस चीज़ को लेकर ये रीडिंग में आए हैं, ठीक है जी। अब एक अबंडेंस का कार्ड मुझे यहाँ पे ये भी दिखा रहा है, कुछ लोग अपने करियर से, मतलब स्पेशली उन्होंने कोई कोई काम शुरू किया है, चाहे वो बिजनेस है, चाहे वो नौकरी है, और कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो काफ़ी टाइम से उस चीज़ का, जैसे एक जॉब है उसमें परमानेंट होने का, काफ़ी टाइम से उस चीज़ का वेट कर रहे हैं। उनको लगता है कि अब जो है ये वो दिन कब आएगा जब आपको एक फुलफिलमेंट की इस जॉब में, इस नौकरी में, इस काम धंधे में, अपने इसी जो भी कईयों का मुझे यहाँ वर्ड सुन रहा है कारखाना, मतलब किसी ने कोई कारखाना स्टार्ट किया है या वर्कशॉप स्टार्ट स्टार्ट की है जहाँ पे उसको एक ऐसा लग रहा है कि क्रिएट तो मैंने कर दिया, मतलब शुरू तो मैंने काम कर दिया, मुझे जो है परमात्मा ऊपर वाला जो है सपोर्ट करेगा, मुझे इसमें जो है एक पार्टिसिपेट तो मैंने कर दिया, लेकिन फुलफिलमेंट, एक अबंडेंस, एक जो मैं चाहता हूँ मुझे जितना बेनिफिट हो वो कब मिलेगा, ठीक है। या फिर यहाँ पे मैं ये देख रहा हूँ कि कुछ लोग चाहते हैं कि उनको वो काम मिले जो उनको तसल्ली दे, ठीक है जी। तो ये आपकी मुझे ये मैसेज मिली जा रहे हैं, ये आपकी life को लेके हैं, ठीक है। और कुछ लोग यहाँ पे, कुछ लोग क्या मैक्सिमम लोग यहाँ पे हो सकता है इस चीज़ के लिए हों कि उनका लाइफ पार्टनर जो है कैसा होगा। देखो ये भी एक सिग्निफिकेंट स्पेसिफिक है। कुछ लोगों को ये है कि उनका जो लाइफ पार्टनर है या जो जो इंसान उनकी life में पार्टिसिपेट कर चुका है वो ही उनका लाइफ पार्टनर है, या फिर कोई नया इंसान उनकी life में एक तरह से आएगा और उनकी life को फुलफिल करेगा, मतलब शादी या कमिटमेंट वहाँ तक जो है पहुँचेगा। यहाँ पे कुछ लोग मैं ये देख पा रही हूँ कि उनको लगता है कि चीज़ें हो जाएंगी, मतलब एक कहीं ना कहीं एक ट्रस्ट है उनको कि जो हम चाहते हैं वो पूरा हो जाएगा, चाहे उनको, चाहे वो किसी tarot reading से भी ना पूछा हो, चाहे वो किसी ज्योतिषी से भी ना पूछा हो, लेकिन अंदर ही अंदर उनको उस चीज़ का एक ट्रस्ट है उस डिवाइन, उस क्रिएटर पे, उस परमात्मा पे कि हम उस चीज़ को अपनी life में मैनिफेस्ट कर लेंगे। तो ये मैं क्रिएटर का कार्ड मुझे एक मैनिफेस्टेशन को भी दिखा रहा है यहाँ पे कि आप लोग अपनी जो भी आपकी इच्छा है, जो भी आपकी, उसको आप इतना ज़्यादा जो है उसको सोचते हैं और इतने ट्रस्ट से उसमें आपको बिलीव है कि वो चीज़ आपको हासिल हो के रहेगी। मतलब एक ना चाहते हुए भी आप, आपको लगता है कि आपको कई बार इस चीज़ को निकाल के बाहर फेंक देना चाहिए। मे बी आपकी कोई इच्छा है, आपको लगता है कि आपको इस इच्छा को सोचना ही छोड़ देना चाहिए, लेकिन वो चौबीसों घंटे आपके दिमाग पे छाई हुई है और उस, और अंदर ही अंदर चाहे आप कितना भी उससे डिटैच होने की कोशिश करें, लेकिन अंदर ही अंदर आपको एक ट्रस्ट है कि वो चीज़ हमें मिल के रहेगी, ठीक है। तो जो मुझे करंटली आप लोगों की life से रिलेटेड या आपकी udasi से रिलेटेड या आपकी विश से रिलेटेड जो भी मुझे मैसेज मिले हैं मैंने आपको बता दिए, ठीक है। अब tarot card से देखते हैं कि क्या बताता है tarot card आपके लिए, ठीक है। मैं फाइव कार्ड्स निकालूंगी, आज मेरा दिल कर रहा है मैं ऐसे निकालूं कार्ड। चलिए टू कार्ड्स आ गए हमारे लिए।
फाइव कार्ड्स आ गए, ठीक है। चलिए फाइव कार्ड से हम देखते हैं क्या आता है। देखिए बॉटम में आया है नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स, स्वॉर्ड्स ही है ना, हाँ, तो Gemini Libra Aquarius, king of coins देख लीजिए, किंग ऑफ पेंटिकल, ठीक है, ace of cups. Ace of cups आके मुझे यहाँ एक स्टेबिलिटी को दिखा रहा है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स देखिए, the hermit यहाँ रख लेते हैं क्योंकि थोड़ा थोड़ा हमें वो भी दिखते रहेंगे। Queen of wands, the hermit, ace of cups और किंग ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है जी। चलिए यहाँ रख लेते हैं, फिर मुझे वो भी दिखते रहेंगे कार्ड अब ऊपर वाले जो ओशो डेक से निकालने हैं, ये हमने टैरो से निकाले हैं। और यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स, देखिए कुछ लोगों का मसला जो है, कुछ लोगों की जो उदासी है, मैंने पहले ही जैसे बोला, यहाँ अबंडेंस के कार्ड ने मुझे बताया है कि उनको लगता है कि वो फाइनेंशियली जो है कब साउंड होंगे। साउंड का मतलब क्या होता है, जब उनको लगेगा कि अब देखो इंसान की जो पैसे को लेके जो तृष्णा है, जो उसकी एक, वो तो कभी ख़त्म नहीं होती, लेकिन इंसान को एक सेटिस्फेक्शन जो है कि नहीं अब मैं उस मकाम पे हूँ जो मैं चाहता था अपनी लाइफ में, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ लोग तो उस स्टेबिलिटी, एस ऑफ कप्स, जो उनकी एक लाइफ में एक फुलफिलमेंट भरता है, एक स्टेबिलिटी लाता है, उस मुकाम पे जो है आप आना चाहते हैं और जल्दी से आ जाएँगे। देखिए टू ऑफ कप्स मुझे नहीं दिखा था क्योंकि पहले जब स्टार्टिंग में दो कार्ड आए थे तो उसमें टू ऑफ कप्स भी था जो अब मेरे सामने आया है, इसलिए मैंने आपको दिखा दिया। ये देखो, क्योंकि वो एक नहीं दो कार्ड थे। और किंग ऑफ पेंटिकल्स तो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन, यहाँ पे कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस क्योंकि टू ऑफ कप्स है, यहाँ पे वॉन्ड्स हैं तो एरीज लियो सैजिटेरियस, कप्स भी हैं तो कप्स जो है यहाँ प्रोमिनेंट है, मतलब एक तरह से एयर साइन और वाटर साइन और स्वॉर्ड भी है क्योंकि यहाँ बॉटम में ही नाइट ऑफ स्वॉर्ड है। तो यहाँ पे कुछ लोग, मैं जैसा कि मैं मैंने बताया है कि कुछ लोग तो अपने पैसे से रिलेटेड हैं कि उनको अमीर आदमी बनना है, उनको इतना कमाना है कि जहाँ पे उनको एक सेटिस्फेक्शन हो, या वो इसीलिए ही इस रीडिंग तक पहुँचे हैं कि शायद उनसे रिले उसकी, उनकी उस डिज़ायर से रिलेटेड आपको कोई ना कोई इसमें आंसर मिल सके। क्योंकि देखो, कई बार कुछ टारो रीडर या कुछ लोग हमारी ज़िंदगी में ऐसे होते हैं कि हमें उनकी बात पे ना एक बिलीव हो जाता है। कई बार हम उस रीडिंग तक आते इसीलिए कि शायद ये रीडिंग जो है हमें कोई सुकून दे जाए, या इस टैरो रीडर के बारे में या इसके लिए ज्योतिषी के बारे में हमने बड़ा सुना हुआ है तो शायद यहाँ से हमें कोई आंसर मिले। तो यहाँ पे स्पेशली मैं बोल रही हूँ, कुछ लोग अपने काम धंधे, पैसे से रिलेटेड जो है यहाँ रीडिंग देखने आए हैं, जो मुझे वाइब्स मिल रही है, और चाहते हैं अमीर आदमी बनना। एक जहाँ पे उनको लगे कि अब जो है, अब वो मुकाम आ, आ गया है जो वो चाहते थे अपनी लाइफ में, जितना पाना चाहते थे। ठीक है जी, उधर ही हम लव लाइफ को देखें, क्योंकि हमें हमें मिला है two of cups, two of cup और एस ऑफ कप्स मिला है। चलिए देखिए, कुछ लोग तो अपनी शादी से परेशान हैं यहाँ पे। ये टू ऑफ कप और एस ऑफ कप्स, कुछ परेशान हैं और कुछ को लगता है कि उनका पार्टनर कहीं और मैरिड है, वो हमारी लाइफ में क्यों आया। अगर यहाँ पे इस इंसान ने कोई एक्शन नहीं लेना था, ठीक है, तो वो उनकी लाइफ में क्यों आया। या अगर उनको धोखे में, पर्दे में या चीज़ों को ही छुपाना था, एक एक मतलब जैसे जो सोचा था आपने इस रिश्ते के लिए, वो आपको वहाँ नहीं हासिल मिला। तो कई बार आप लोग वाइजली इस चीज़ को सोच पाते हैं कि ठीक है, ये हमारा कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन होगा, या हो सकता है हम जन्मों जन्मों से मिलते आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ एस ऑफ कप्स है। एस ऑफ कप्स देखो, आप इस कार्ड को ध्यान से देखिए कि कप में से, कप के ऊपर फूल पत्ते बने हुए हैं, मतलब एक फूल पत्ते ये चीज़ बताते हैं कि वो रिश्ता, वो संबंध जो आपको आपकी आत्मा तक को सुकून देता है, और आप जब इस रिश्ते को सोचते हो या जब इस, चाहे वो आप कांटेक्ट में हो चाहे नो कांटेक्ट में हो, लेकिन आपकी ज़िंदगी, आपकी जो एक लाइफ है उसमें आप, हो सकता है आप जब इस इंसान के लिए सोचते हैं तो आपकी आंखें भर आती हैं या आपका गला भर आता है, या आपको लगता है कि मैं जितना इस इंसान को भुलाने की कोशिश करता हूँ, ये इंसान उतना ही मेरी लाइफ में एक, एक, एक घर बना के बैठा है। ठीक है, तो बहुत से लोग यहाँ अपनी लव लाइफ को लेकर परेशान हैं, जहाँ पे वो सोचते हैं, कई बार तो उनके अंदर एक क्वेश्चन मार्क, जैसा कि मैंने पहले बोला था कि एक क्वेश्चन मार्क उठता है कि क्यों हम एक दूसरे के लिए हमारे एहसासात इतने ज़्यादा हैं कि हम जो है एक दूसरे को भूल नहीं पाते।
एक दूसरे के लिए मतलब जानने के लिए बेकरार हैं, एक दूसरे को की सिचुएशन, एक दूसरे के मन की बात को सोचने के लिए हम इतने क्यों परेशान हैं, ठीक है। और कभी आप उन लम्हों को याद करते हैं जब हम, जब आप साथ थे, जैसे देखो ना ये दोनों साथ हैं, इनके मुंह की खुशी आप देख सकते हैं, एक अबंडेंस जो इनकी सूरत में झलक रही है कि वो जो है वो एक, जब ये साथ थे तो इनको वो एहसास मिला था जो इनको एक हवन, मतलब एक तरह से स्वर्ग की अनुभूति कराता है। या अब भी जब आप एक दूसरे को सोचते हैं, चाहे आपकी आंखों से आंसू बह जाएं, लेकिन फिर भी आपको वो उस इंसान का सोचना ही आपके मुंह पे एक स्माइल सी दे जाता है, ठीक है। तो चाहे वो इंसान आपके साथ नहीं है, यहाँ पे मुझे कई लोग लिखते हैं कि अब हमने उसको छोड़ दिया है, उसने हमारे साथ एक विश्वासघात किया है, उसने हमें जो है धोखा दिया है, वो हमारी लाइफ से चला गया, उसका यही असर होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये आपका सोलमेट का कनेक्शन है, ये आपका एस ऑफ कप्स और टू ऑफ कप्स आने का मतलब है कि यहाँ पे या तो आप उस इंसान से मैरिड हैं, या आपको लगता है कि इस इंसान से आगे जो है आपकी सोच जाती ही नहीं है। आप चाहें भी अगर कि और खूबसूरत इंसान या और अट्रैक्टिव इंसानों की तरफ आप अपना पैशन दिखाएं, लेकिन फिर भी आप मुड़ के इसी इंसान को सोचना शुरू कर देते हैं। कभी-कभी जो आपका दिमाग है आपको बताता है कि आपको और चीज़ों पे गौर करना चाहिए और इसको जो है एक डिवाइन को सरेंडर कर देना चाहिए, लेकिन आप फिर भी सरेंडर नहीं कर पाते और इस इंसान के बारे में ही सोचते हैं। तो अगर मैं देखूं कि आप लोग अगर यहाँ आ, आ, आके ये जानना चाहते हैं कि आपका पार्टनर क्या सोच रहा है, तो आपका पार्टनर भी यही सोच रहा है। आप एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं। देखिए इस कार्ड को ध्यान से, ये इंसान दोनों ही एक दूसरे के बारे में ना मतलब जान के एक दूसरे को जान चुके हैं पूरी तरह, लेकिन फिर भी एक दूसरे के बारे में जानना चाहते हैं। जैसे होता नहीं है, एक आपको लगता है कि एक, एक ऐसी किताब है जो हम पढ़ के उसमें से सब कुछ जान के भी, लेकिन फिर भी हम अपने पार्टनर के बारे में फिर भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कि वो क्या सोच रहा है, वो अपनी लाइफ में क्या चाहता है, वो इस रिश्ते को लेके क्या चाहता है। तो अगर आप ये ले-, देख के रीडिंग देख रहे हैं तो बिल्कुल ये इंसान चाहता है आपकी तरफ कोई एक्शन लेना। और वो एक्शन क्या है? वो एक्शन है कि या तो देखो ये इंसान आपसे किसी बात को मतलब एक हो सके जब भी आप इंसान से आपसे बात करेगा, आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाए या कॉन्फ्लिक्ट ना हो तो मतलब जब भी बात होती है आपको ये लगता है कि वो इंसान एक ऐसी मतलब एक क्वेश्चन छोड़ जाता है इंसान कि मैं सोचने पे मजबूर हो जाता हूँ कि ऐसा मतलब मैंने तो कोई लड़ाई का नहीं सोचा था या मैंने तो कोई बहसबाजी का नहीं सोचा था, लेकिन वो बहस हो गई। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे थॉट्स की लड़ाई है। आपको लगता है ये इंसान सोच में आपसे अलग है, फिर भी आपके साथ इसका एक मतलब एक डिवाइन कनेक्शन है। पता नहीं भगवान ने इस रिश्ते से, कई बार आप क्वेश्चन करते हैं कि क्यों मिलाया, मतलब जब हमारा इतना, देखो ना आप इस इस लड़के का पोस्चर देखो, जैसे दोनों हाथ ऐसे करके लड़ने के लिए तैयार होते हैं ना, तो कभी-कभी तो आपको ये लगता है कि इस एक्शन, इस रिश्ते में हम मतलब प्यार के साथ-साथ हमने एक ऐसी अनसुलझी जो है हमारी लड़ाई है जो चलती रहती है, और इतने हम एक दूसरे को लेके, मतलब हर इंसान को अपना पता होता है ना, तो जो लोग देख रहे हैं वो अपने बारे में सोचते हैं कि इतनी फीलिंग्स रखते हुए भी हमारा एक कॉन्फ्लिक्ट सा ही रहा है इस रिश्ते को लेकर, कभी भी जो है सॉर्ट आउट नहीं हुआ है ये रिश्ता। ठीक है, अब एस ऑफ कप्स यहाँ पे ये दिखाता है, अब आ जाओ आपके पार्टनर की तरफ, क्योंकि हर इंसान खुद का तो उसको पता है, अगर खुद का नहीं भी पता ना, लेकिन वो दूसरे के बारे में जानना चाहता है। अब यहाँ पे अगर आपका खुद का देखो तो मैंने बता दिया है कि आपको लगता है कि ये इंसान कोई एक्शन नहीं लेता, या फिर इसने वक्त पे एक्शन नहीं लिया, या, या फिर वक्त पे इसने इस रिश्ते की इम्पोर्टेंस नहीं दी। ठीक है, लेकिन फिर भी ये इंसान आपके जहन से जाने का नाम ही नहीं लेता। मतलब पूरी दुनिया में आप इसी की खूबसूरती पे कायल हैं, इसी को ही पसंद करते हैं, यही आपको अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है। वॉन्ड्स का मतलब पैशन, जुनून, अट्रैक्शन। ठीक है जी, और इसी के साथ ही मतभेद है, मतलब यही आपको अट्रैक्ट करता है दुनिया से। एक सबसे ज़्यादा सुकून देने वाला ये रिश्ता है जो आपको अबंडेंट फील कराता है, जो आपको एक तरह से कंप्लीट फील कराता है, लेकिन फिर भी आपको लगता है कि यही जो है सबसे मुश्किल आपकी ज़िंदगी में मकाम आया है जिसने आपको उलझा के रखा है। ठीक है जी, इन दिनों में मैं देख रही हूँ आपका, मे भी आप सॉलिट्यूड में हैं, आप अकेले हैं, आपको लगता है कि ये इंसान जो है, कभी-कभी आपको लगता है कि बड़ा वाइजली इंसान ये डिसीज़न लेता है, कभी-कभी आपको लगता है कि इस इंसान को डिसीज़न ही लेना नहीं आता।
फोर ऑफ स्वॉर्ड, देखिए फोर ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड ये दिखाता है कि आपको लगता है कि शायद ये आपकी लाइफ में एंजाइटी टेंशन देने के लिए ही ये रिश्ता आपको मिला है, क्योंकि आपने पास्ट में कुछ ऐसा बुरा किया है जो आज आपको जो है इस इंसान के साथ कुछ ऐसा बुरा किया है जो इसने आपको एक एंजाइटी टेंशन या उलझा के रखा हुआ है। आप एक एक्शन की वेट करते हुए देखिए यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स है, मे बी हो सकता है आप एक ऐसे इंसान के बारे में जानना चाहते हैं जो खूबसूरत है, जो अबंडेंट है। देखिए हो सकता है इस इंसान के, जैसा कि मुझे दिख रहा है कि जैसे जिम वगैरह जाता हो या जाती हो, या मतलब अपना बड़ा ध्यान रखने वाला, बड़ा अट्रैक्टिव है ये इंसान, ठीक है। हो सकता है आपकी बॉडी या इसकी बॉडी पे कहीं टैटू हो जिसके लिए आप जानना चाह रहे हैं, या आप कुछ लोग यहाँ पे कुछ चाहते हैं कि उनकी बॉडी पे एक टैटू बनवाया जाए, चाहे वो भगवान को लेके। यहाँ स्पेशली मुझे ऐसा एक मैसेज मिल रहा है कि आपको, आपको कुछ भगवान से रिलेटेड कुछ लिखवाना है टैटू, या फिर कुछ ऐसी पिक्चर बनवानी है टैटू की अपने आर्म पे, ठीक है। जैसे इस इंसान की देखो यहाँ पे बना हुआ है ना टैटू, तो मे बी ऐसा कोई इंसान है आपकी लाइफ में, या आप खुद अपने हाथों पे टैटू बनवाना चाहते हैं, या ऑलरेडी है तो और बनवाना चाहते हैं, ठीक है। देखिए किंग ऑफ कॉइन्स, चलिए हम देखते हैं फोर ऑफ स्वॉर्ड को भी यहाँ रख लेते हैं, सेवन ऑफ स्वॉर्ड भी मुझे यहाँ दिख रहा है। तो जैसा कि मैंने बोला कि आपको लगता है कि जब आप, जब आपकी बात होती है तो लड़ाई हो जाती है, ठीक है। सेवन ऑफ स्वॉर्ड का कार्ड भी ये भी दिखाता है कि चाहते हैं आप इस इंसान से बोलें, लेकिन जब भी बोलते हैं, मिलते हैं, तो चाहते तो आप सुकून है, लेकिन हो जाती है लड़ाई। प्लीज़ डिवाइन मुझे गाइड कीजिए। यहाँ पे मैं ये किंग ऑफ कॉइन्स को जो है क्लैरिफाई करना चाहूँगी क्यों आया है। ओके, the emperor, okay जी, देखिए बिल्कुल जैसा कि मैंने पहले बोला कि आप जो है किसी मैरिड, आप भी मैरिड हैं, ये इंसान भी मैरिड है, ऐसा भी हो सकता है, या फिर एक ये ऐसा इंसान है जो जिसको लगता है कि अगर ये आपको पाएगा तो इसकी स्टेबिलिटी जो है खतरे में आ सकती है, या इसके फादर फिगर को इसकी लाइफ में है जो इससे नाराज़ हो सकते हैं, या इस इंसान को लगता है कि ये मतलब किसी ऐसे शख्स के कंट्रोल में है, मे भी हो सकता है। देखो ये खुद ही फादर है, ठीक है, फादर फिगर है जिससे आप डील कर रहे हैं।
पैसे वाला हो सकता है। देखो, कई बार क्या होता है कि हमारी स्टेबिलिटी, हमारा पैसा जो है वो ही हमारे लिए एक गार्ड बना होता है, एक तरह से एक वो ही एक ऑब्स्टेकल्स है। तो यहाँ पे आप लोग या तो एक ऐसे इंसान से डील कर रहे हैं जो खुद फादर फिगर है, देखिए इसके बाल भी यहाँ पे ग्रे दिखाए हैं, वाइट हो गए हैं, तो ये खुद ही फादर फिगर है, या आप जिसके लिए देख रहे हैं, या आप खुद ही इस तरह से, मतलब आपकी काफ़ी उम्र हो गई है इस रिश्ते में, ठीक है, इस रिश्ते में नहीं मतलब काफ़ी अरसा हो गया आपको इस इंसान का वेट करते हुए, मतलब इवन कि आपके बाल भी सफ़ेद हो गए हैं, ठीक है। और यहाँ पे the emperor का कार्ड ये भी दिखा रहा है कि आपकी लाइफ में कोई फादर फिगर है या आपके पार्टनर की लाइफ में जो उनकी लाइफ में बड़ा एक इम्पैक्ट डालते हैं, जिनको वो नाराज़ नहीं करना चाहता, ठीक है। और कुछ लोगों के पार्टनर यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि उनको आ, पैसे के खोने का, मतलब अगर उन्होंने आपको स्टेबिलिटी नहीं दी तो उसका कारण यही था कि उनको लगता था कि उनकी लाइफ जो है कहीं और सेट होने के कारण जो है ज़्यादा अबंडेंट होगी। देखो ये बड़ा सुनने में बड़ा ऑकवर्ड सा लग रहा है कि प्यार में इंसान ये भी सोचता है, तो बिल्कुल ये कलयुग है और ये आपको पता है ये ऐसी दुनिया है जहाँ पे इंसान जज्बातों से ज़्यादा पैसे को इम्पोर्टेंस दे देता है लाइफ में, लेकिन वो फुलफिलमेंट नहीं मिल पाती उसको, एक एक बेचैनी सी जो है ना उसकी लाइफ में तो बनी रहती है। तो उसको लगता है कि उसने ये सारी प्रॉब्लम्स खुद क्रिएट की है। कभी-कभी आपके पार्टनर को या आपको लगता है कि ये सारी प्रॉब्लम्स आपने खुद इकट्ठी की हैं, जब आपको पता था कि इस इंसान से आपको कोई स्टेबिलिटी मिलना जो है थोड़ी मुश्किल है। देखो दो एम्परर भी आया है और किंग ऑफ कॉइन से भी आया है, तो मुझे ये भी बताता है मे बी आप मैरिड किसी और से हैं और इमोशंस के, क्योंकि ये देखो तीनों कार्ड चांस वाइज इकट्ठे हो गए हैं, emperor, king of sorry pentacle और यहाँ पे एस ऑफ कप्स। मतलब ऐसा शख्स जो आपकी लाइफ में, मतलब आपकी लाइफ में कोई और है लेकिन आपको पसंद कोई और है, ठीक है। जैसे वो गाना ना, तू चाहत है किसी और की, तुझे चाहता कोई और है, तू पसंद है किसी और की, तुझे मांगता कोई और है, तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है।
देखिए, साथ में नाइन ऑफ कार्ड पे मेरी नज़र गई है। डर है इस इंसान को। किस चीज़ का डर है? डर है इसको कि ये जो है, देखिए टेम्परेंस का भी कार्ड आ गया, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप लोग ट्विन फ्लेम और टू ऑफ कप्स के कनेक्शन में हैं, या आपका ये डिवाइन कनेक्शन है, जहाँ पर बैलेंस जो है, अगर मैं देखूँ तो इस रिश्ते में एक बैलेंस आ चुका है, लेकिन फिर भी एक अनचाहा डर है इस रिश्ते में। अगर इस रिश्ते में मैं देखूँ ना, आप बैलेंस हो चुके हैं, यहाँ पे जो मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, लेकिन फिर भी उनके जहन में, उनके दिमाग में, उनकी जो एक सोच है, उससे ये इंसान अभी भी बाहर, मतलब एक कहते हैं ना, होता है ना किसी इंसान को हम लाइफ से निकाल दिए, लेकिन फिर भी वो हमारी लाइफ में एक इम्पैक्ट डालता है। तो मैं यहाँ वही चीज़ देख रही हूँ, चाहे आपको लगता है कि जब आप मिलते हैं आपका कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, या फिर आज तक आपकी सही ढंग से बनी भी नहीं है। सॉरी, जरा मैं चाय भी बीच में पी लूँ, ठंडी होगी, दोबारा ही करनी पड़, गर्म करनी पड़ेगी, सॉरी। इसमें से देखते हैं कुछ और क्लैरिटी हमें मिल जाए। तो मेरे व्यूअर्स के बारे में बताएँ भगवान जी। ओके, लाफ्टर, ओके। देखिए, जैसा कि मैंने पहले ही बोला था कि आपको लगता है कि जो आप पाना चाहते हैं या जहां जिस चीज़ के लिए आप चिंतित हैं और इस रीडिंग को देख रहे हैं, वहां पे जल्दी ही आपको एक खुशी का एहसास होगा। और खुशी का एहसास क्या होगा, ये आपका, ये आपका मतलब ये जो आपकी इच्छा है ये आपको खुशी, खुश कर देगी, ठीक है, अगर ये आपकी लाइफ में हो जाए। लेकिन नाइन ऑफ वॉन्ड्स, एक अनचाहा डर, एक फियर, एक घबराहट, एक टेंशन, ठीक है, आपकी लाइफ पे छाई हुई है। जैसा कि वही गाना मैंने गुनगुनाया था, वो कैसी उदासी है, क्योंकि यहाँ पे मुझे मिला है फोर ऑफ स्वॉर्ड और सेवन ऑफ स्वॉर्ड, जो दिखाता है कि एक इंसान को लगता है, कहते हैं ना, उसको लगता है कि शायद वो चीज़ों को सुलझाते सुलझाते ना, क्योंकि the creator का, उसको लगता है कि वो चीज़ें सुलझाते सुलझाते, जितना वो सुलझाने की कोशिश करता है, जितना वो बैलेंस चाहता है, और उलझ जाती हैं चीज़ें। ये सिग्निफिकेंट होगा किसी के लिए। यहाँ पे मैं ये देख रही हूँ, अगर हम आपके पार्टनर जिसको लेके आप यहाँ रीडिंग देख रहे हैं या अपनी लाइफ जिसको लेके आप देख रहे हैं, तो आपको कहा जाता है कि आपको ज़्यादा जो है अभी इसका एक बैलेंस आ रहा है आपकी लाइफ में, ठीक है, और एक फुलफिलमेंट मुझे यहाँ नज़र आ रही है।
एक फुलफिलमेंट आती हुई नज़र आ रही है। आपके क्वेश्चन का आपको आंसर मिलेगा। आप अपनी लाइफ में जो भी इस टाइम अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो आपकी लव लाइफ है, वहाँ पे आपको जल्दी से आपके साथ एक आप देखेंगे कि भगवान ने आपकी सुन ली है, ठीक है। इस टाइप की एनर्जी मैंने पिक की है। मतलब अगर आप अपने पार्टनर से कोई एक्शन की उम्मीद कर रहे हैं तो मे भी हो सकता है ये एक्शन जो है आप जितना सोच भी नहीं पा रहे हो कि ये इंसान ने एक्शन ले लिया, या इस इंसान ने कुछ पॉजिटिव सोच लिया, या यहाँ से मुझे मतलब इतना बेटर हो गई मेरी लाइफ, अगर आप अपनी करियर लाइफ के लिए देख रहे हैं इतनी अच्छी हो गई, तो इस टाइप की मैं ये मुस्कान आपकी लाइफ पर आने वाली है। जैसे इस लेडी के मुंह पे मुस्कान है ना कि एंजल भी खुश हैं और कहते हैं ना मांगने वाला भी खुश है और देने वाला भी खुश है। तो मांगने वाले आप हैं, देने वाला वो ऊपर वाला खुदा, वो जीसस, वो भगवान, वो ईश्वर, वो भी खुश है, वो परमात्मा जो हमें जब देता है तो छप्पर फाड़ के देता है। तो आपकी लाइफ में यहाँ मैं देख रही हूँ अबंडेंस आ रही है। ये मुश्किलात, सबसे पहले तो आप अपनी सोच से बाहर निकलिए, क्योंकि सोच से जब कोई चीज़ बाहर निकल जाती है तो आपकी लाइफ में आना शुरू हो जाती है। जैसे होता है ना कई बार हम बहुत ज़्यादा जो है किसी चीज़ को लेके उसको सोच रहे हैं तो हम एनर्जी दे रहे हैं चेजिंग की। तो आप पहले, सबसे पहले तो जो भी आप चाहते हैं उसको अपने दिमाग से निकाल के बाहर फेंक दीजिए, समझ गए? वो कैसे फेंक सकते हैं आप? अपने आप को बिजी रख के, चाहे वो किसी इंसान को लेके, चाहे वो आपकी ये कोई भी सिचुएशन है, बस सिर्फ एफर्ट्स कीजिए उस मालिक को याद करके, चाहे ये आपकी लव लाइफ के लिए है, चाहे ये आपकी करियर लाइफ के लिए है। और ज़्यादा सोचिए नहीं, मैं यहाँ सोच की लड़ाई देख रही हूँ, जो सोचने से आपने बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में ना, इवन कि मैं ये देख रही हूँ कि कुछ लोग इतना सोचते हैं, इतना जो है चीज़ों को पहले से एक अज्यूम कर लेते हैं कि ऐसा कहा तो ऐसा हुआ होगा, ऐसा नहीं तो ऐसे हुआ होगा, कि उस वजह से उनके जीवन में तकलीफ़ें जो है बढ़ी हुई हैं। तो आप सोचिए मत, क्योंकि सोचे सोचना हो भी है, सोचने से कुछ नहीं होता इस दुनिया में, क्योंकि वो कुदरत है, उसका एक प्लान है, उसके अकॉर्डिंग ही चीज़ें आपकी लाइफ में होंगी। तो ये जब भी आपके मन में किसी चीज़ को लेके सोच आए ना, तो आप अपने मन में जहन में लाएं कि सोचने से कुछ नहीं होने वाला, या जो मेरी सोच है उसके अकॉर्डिंग कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी सिचुएशन को सरेंडर कर दीजिए भगवान को, ठीक है। और अगर किसी के लिए ओवरफ्लोइंग आपके मन में इमोशंस हैं, ठीक है, देखो जब हम किसी के लिए भी एक, चाहे मैं आपको कितना भी ज्ञान दूं, लेकिन जितने किसी के लिए हम ज़्यादा जो अगर सेंटिमेंट्स भी रखते हैं या ज़्यादा फीलिंग भी हमारे अंदर डेवलप हो जाती है, तो कुदरतन वहाँ पे हमारा जो है एक उस इंसान से एक्सपेक्टेशंस लगा लेते हैं हम, ठीक है, कि अगर मेरे मन में उसके लिए फीलिंग है तो उसके मन में क्यों नहीं है, अगर मैं मतलब उस मतलब ऑलरेडी उसकी लाइफ में कोई था तो उसने मुझे अपनी लाइफ में क्यों, तो कोई करता कोई कुछ नहीं है, हो, कहते ना हो जाता है।
अब एक मैं आपको कहूँ कि पाँच हज़ार निकाल के आप किसी भिखारी को दे दो, आप दे दोगे? नहीं दोगे, बिल्कुल नहीं दोगे पाँच हज़ार। पाँच हज़ार तो मैं कहती हूँ कोई अरबपति होएगा वो भी एकदम से निकाल के किसी भिखारी को नहीं देगा। लेकिन अगर वही पाँच हज़ार आपका चलान कट जाए तो कट गया। तो वही चीज़ है कि यहाँ पे आप जो है जानबूझकर कहीं ना ही आपके पार्टनर ने ना ही आपने जानबूझ के, कहते हैं ना आ बैल मुझे मार, कहीं पे कोई इमोशन इन्वेस्ट नहीं करता, जानबूझ के कोई अपनी लाइफ में ऐसे इंसान को नहीं लाता जो कि आपकी सोच में तो चले लेकिन आपकी ज़िंदगी में ना हो। मैं यहाँ देख रही हूँ कुछ लोग नौ साल से, कुछ लोग सात साल से, कुछ लोग चार साल से इस रिश्ते में हैं, दो साल से हैं, और कुछ लोगों तो सालों साल हो गए हैं आपको एक वेट करते हुए, एक कंप्लीशन का वेट करते हुए, एक उस चीज़ को जैसे कहते हैं ना हम उस चीज़ के लिए बहुत सालों से, जैसे कुछ लोग अगर अपने बिजनेस को लेके देख रहे हैं या अपने करियर को लेके देख रहे हैं तो उस फुलफिलमेंट के लिए आपको बहुत साल हो गए लेकिन वो अभी तक नहीं आपको मिली है, ठीक है। तो अगर मैं फ्यूचर की बात करूं, यहाँ पे हमारा ये भी था कि क्या होने वाला है, होने वाला क्या है, जिस चीज़ को लेके भी आप इस रीडिंग तक पहुंचे हैं वहां पे आपको कुछ टाइम के अंदर, मतलब मुझे लगता है हार्डली एक महीना, उसमें आपको एक उस इन बिटवीन वन मंथ आपको एक Action मिलेगा, Action देखने को मिलेगा। और ये Action ज़्यादा से ज़्यादा मुझे ये लग रहा है, मतलब एक तरह से अगर आप पैसे को लेके देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पहले नाइट ऑफ स्वॉर्ड था, अब फिर बॉटम में जो है नाइट ऑफ कॉइन्स है। देखिए अगर आप पैसे को लेके देख रहे हैं तो वहां पे आपको कोई मतलब गुड न्यूज़ मिल सकती है उससे रिलेटेड। आपका जो काम धंधा जो भी जिसके लिए भी आप देख रहे हैं वो सेटल हो सकता है। वहाँ पे कोई ऐसा Action होगा, या जैसे आप कई लोग नौकरी के परमानेंट होने की सोच रहे हो तो वहाँ पे कुछ ऐसा रूल बनेगा या कुछ ऐसा वो चीज़ यहाँ पे आपको परमानेंट, मतलब आपकी विश जो है मैं यहाँ पूरी होती देख रही हूँ किसी ना किसी तरह से, ठीक है। अगर आप किसी इंसान को लेके देख रहे हैं तो उसकी तरफ से भी Action होगा, चाहे वो Action क्लैरिटी के लिए ही हो, ज़रूरी नहीं कि वो आपसे शादी कर ले। तो यहाँ पे वो वाला Action भी होता मैं देख रही हूँ, क्योंकि यहाँ एस ऑफ कप्स के साथ टू ऑफ कप्स है, मतलब आपको अपने प्यार में एक कंप्लीशन का एहसास होगा, क्योंकि ये डिवाइन की जजमेंट है, क्योंकि डिवाइन भी आपका वो वेट देख रही है, आपकी वो शिद्दत देख रही है। जैसे कहते हैं नहीं कि जिस चीज़ को हम शिद्दत से, जैसे एक डायलॉग है शाहरुख खान का कि एक जिस चीज़ को हम शिद्दत से अपनी लाइफ में चाहते हैं तो पूरी कायनात हमारा साथ देती है। तो ठीक है, अगर क्योंकि कुछ लोगों की चाहें यहाँ बदल दी उन्होंने, अगर किसी इंसान को लेके वो बहुत ज़्यादा वो थे, मैं देख रही हूँ वो अपने काम को लेके, क्योंकि या तो tarot reading देख देख के या किसी से रीडिंग लेके या अपने मन ने ही उनको बताया कि इसमें कुछ नहीं रखा, तो उन्होंने अपनी जो एक, एक विश है उसको ही बदल लिया है। लेकिन बदल भी लिया है, वहाँ पे भी आपको एक, वहाँ से भी आपको एक एक्शन मिलने का जो मैं यहाँ देख पा रही हूँ कि अगर ये आपका कोई फाइनेंशियल मसला है तो वहाँ पे भी एक एक्शन आपको मिलेगा, तो जिसका आप वेट कर रहे हैं, और एक स्टेबिलिटी आपको मिलती नज़र आ रही है, एक अबंडेंस आ रही है आपकी life में, पैसा आ रहा है, और जहाँ पे आपने पैसा इन्वेस्ट किया है वहाँ पे आपको एक फुलफिलमेंट, एक खुशी महसूस होगी, एक वो मुकाम महसूस होगा जहाँ जहाँ पर आप जाना चाहते हैं, ठीक है। और अगर लव life को लेके देखूँ तो वहाँ पे भी आपका पार्टनर जो है कोई एक्शन लेने के लिए सोच रहा है, या तो इस रिलेशन को लेके किसी से बात करने की सोच रहा है जहाँ पे एक डिसीज़न लिया जाए, लेकिन कोई डर है जो उसको रोकता है, लेकिन फिर भी ये चाहता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत मिसिंग एनर्जी है। चाहे यहाँ पे जब भी आप बात करते हो आपका कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, या आपका खुद कभी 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 आपको लगता है कि आप खुद से ही कोई लड़ाई लड़ रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपको कोई एक्शन दिख सकता है, ठीक है। अगर आप किसी का एक मैसेज, एक कॉल का वेट कर रहे हैं तो आपको या तो कॉल आ चुकी है या आप कॉल का वेट करते हुए आपको आज या कल में उस इंसान से आपकी बात हो सकती है, या फिर उस मसले से रिलेटेड, या फिर उस जिस चीज़ के लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं वहाँ से आपको कोई न्यूज़ मिल सकती है, वहाँ से आपको कोई एक तरह से पॉजिटिव साइन मिल सकता है। मतलब जैसे अगर आपको अपने बिजनेस के लिए देख रहे हैं तो वहाँ से आपको कुछ ऐसी आमदन हो सकती है, कुछ वहाँ से आपको गेन हो सकता है पैसा, जहाँ से आपको एक आपका विश्वास डेवलप हो कि नहीं ये काम चल जाएगा, ये जो है यहाँ से मुझे अब एक, और अगर बहुत पुराना ये कोई भी काम है तो वहाँ पे भी एक अबंडेंस प्रॉस्पेरिटी आती हुई मैं देख रही हूँ, क्योंकि मुझे जो कार्ड बार बार जजमेंट और एस ऑफ कप्स दिख रहे हैं, तो यहाँ एक स्टेबिलिटी आती दिख रही है जहाँ पे भी आप हैं, ठीक है जी। तो ये थी आप लोगों की मिली जुली रीडिंग कि करंटली आपकी life में मैं क्या देख रही हूँ और क्या होने वाला है, ठीक है जी। अब मैं एक बार ये कार्ड शफल किया था तो इसमें भी एनर्जी है, तो मैं आपके लिए ये कार्ड मुझे बहुत पसंद आए हैं। देखिए Bhagavad Gita, Bhagavad Gita wisdom cards. तो देखते हैं भागवत गीता जी आपके लिए, आपको पता ही होगा ये हिंदुओं का एक सबसे जो पवित्र ग्रंथ है भागवत गीता, ठीक है, जो श्री कृष्ण ने हमें अपनी जो डेली जो आपकी ज़िंदगी है उसको कैसे जीना है उसके सारे उसमें राज छुपे हुए हैं। कैसे अपने मन को समझाना है, कैसे खुद को ज्ञान में लाना है, कैसे हम अपने आप में अपने आप को हील कर सकते हैं, ठीक है। और वो जिसको हम बाहर ढूंढ रहे हैं वो खुशी, वो चीज़ें हमारे अंदर ही हैं। सॉरी, मैं ना इसको भी बीच में ले रही थी। चलिए, हमें कार्ड ये यहाँ पे गिर गया है, कार्ड कोई मिला नहीं है, तो प्लीज़ डिवाइन हमें बताएँ। तो हमें इस करंट जो है मेरे व्यूअर्स के लिए, जो उनकी लाइफ है, जो वो चाहते हैं, उससे रिलेटेड आप हमें बताएं प्लीज़, क्या आ रहा है। ओके, इनडिफरेंट, देखिए इनडिफरेंट और इधर से क्लीनलीनेस। भगवान आपको ये कह रहे हैं कि अगर आप कुछ चीज़ें अपने नेचर से निकाल के बाहर, जैसा कि मैंने कहा ना कि कुछ चीज़ें हैं जो आपको निकालनी है, जैसे आप किसी चीज़ को लेके अगर जो चाहते हैं उसके लिए ज़्यादा चिंता छोड़ दीजिए, ज़्यादा सोचना उस चीज़ को छोड़ देते छोड़ दें, ठीक है। तो आपको कुछ क्लीनलीनेस, मतलब अपने अंदर कुछ ऐसी चेंजेस लाने हैं जिससे आप चीज़ों को अट्रैक्ट कर पाएं, जैसे या इंटरैक्ट हो पाए कोई आपसे। तो बेकार की सोच को निकाल के अपने आप को जिस जो चाहते हैं उस कहीं और उसको बिजी कर लें अपने मन को, तो वो चीज़ें जल्दी आपकी लाइफ में आ जाएंगी एक इनडिफरेंट वे से। मतलब हो सकता है कि आप जो सोच रहे हो वो चीज़ आपको, आप ये चीज़ हमें खुशी देगी, ये चीज़ हमें खुशी देगी, लेकिन कोई और अनसोची हुई चीज़ आके आपके लाइफ में एक फुलफिलमेंट दे जाए, एक खुशी दे जाए जो कभी ख़त्म ना हो। तो मे बी हो सकता है भगवान आपको ये भी एक साइन है कि जितनी खुशी आपने सोची भी नहीं होगी, तो भगवान आपको आप एक जजमेंट करेगा और आपकी लाइफ को जो है वो उस चीज़ से बहुत बेहतर आपको आपकी लाइफ में कुछ मिल सकता है। ठीक है व्यूअर्स, ये थी आप लोगों की रीडिंग कि करंटली आपकी लाइफ में क्या चल रहा है और क्या होने वाला है। Okay bye, love you all, take care, अपना ध्यान रखिए। मैं भी अपना ध्यान रखूँगी क्योंकि आप लोग भी मुझे कहते हैं thank you, आप लोग मेरी चिंता करते हैं कि आप अपनी हेल्थ की वो कीजिए। तो थोड़ा थोड़ा मैंने शुरू किया अपने आप में चेंजेस लाना। तो जैसे मैं एक्सरसाइज नहीं करती हूँ तो मैं एक्सरसाइज करना शुरू हो गई हूँ, ठीक है, थोड़ा थोड़ा तो मैं भी अपने में चेंज ला रही हूँ, आप भी अपने आप में चेंज लाइए। सबसे पहले सबसे पहले आप जो है ना, अगर आप मॉर्निंग वॉक भी यहाँ पे, क्योंकि सोच की लड़ाई है बहुत ज़्यादा, क्योंकि सोच ने दुखी कर रखा है यहाँ पे लोगों को ना, तो सोच बदलने का सबसे बड़ा अच्छा तरीका है कि आप खुद को पहले बदलें।
कोई जिम जुम ज्वाइन करें, ठीक है, और या वॉक करें, जो भी जितना हम सब लोग जिम में पैसा नहीं दे सकते भैया, तो कोई वॉक करें, मतलब कुछ ऐसा तरीका अपने life में ले आएँ जिससे आपकी जो कहते हैं ना, एक स्वस्थ शरीर में एक स्वस्थ दिमाग रहता है। और दिमाग ही सारे फसादों की जड़ है, क्योंकि वो बहुत सोचता है, उसकी आदत है, तो ज़्यादा सोच भी कई बार हमारी life में एक अबंडेंस को मैनिफेस्ट नहीं होने देती, क्योंकि हम सोच में पहले ही उसको ना दे देते हैं, ठीक है। तो अपनी सोच को जो है अच्छा कीजिए, खुश रहिए, हैप्पी रहिए और हेल्दी आप ऑटोमेटिकली हो जाएँगे। Okay viewers, bye.